अपने घर से जल्ले कर जब जाओगे तो घर का वास्तु दोश, घर का पित्र दोश और घर का काल सर्प दोश तीनों उस लोटे के माध्यम से जाएगा और शिव को समर्खिटाएगा आज फिर निवेधन करूंगा इस नेपाल देश की पावन धरा से दोलेश्वर महादेव की कथा में निवेधन करना चाहूंगा जो बेटा बेटी नोकरी के लिए अपलाई कर रहा है जो बेटा बेटी चाहे सरकारी नोकरी हो प्राइवेट नोकरी हो सर्विस के लिए अपला जुरुबा सब जानते हैं दुबा जो माला पिनाई थी उसमें बहुत सारी लगी तुरुबा जो बेटा सक्ट के लिए अपलाई कर एंडेरो पढ़ाई करो खूब ओफ तैयारी करो अच्छे से तैयारी करो जितनी मेहनद तुम में पूर्व में करियो से डुगनी मेहनद तुम करो उस नोकरी पाने को और साथ में जब एक्जाम के लिए जाओ कहीं इंटर्व्यू देने के लिए जाओ दुर्वा शिवजी को दुर्वा का जो दंडी का मुख है यह असुक सुन्दरी वाली जगा फिर समझ लीजिए जैसे यह शिवलिंग यह गोल जलाधारी यहां से पांगी नीचे गिरता है बीच में असुक स सुन्दरी की ओर हो गया और यह भाग इस हो गया शिवजी को समर्पित करकर पहले दुर्वा चड़ाएंगे उसके बाद में देवदीदे महादेव को एक लोटा जल जो तुम घर से लेकर गया हो वो समर्पित करो तीन महीना लगातार अपनी पढ़ाई की महनत करो अपने इंटर्व्यू की महनत करो और खूब अच्छा पढ़ता साथ में एक लोटा जलोड दुर्वा शिवजी को भले दस दुर्वा की जगा केवल एक दुर्वा चड़ाओ चड़ाओ चड़ाकर जल चड़ाना तीन महीने तक लगातार बाबास से प्राखना करना विश्वास कर अगला पत्र तुमारा द्यास्पीट पर होगा निश्रीत आप करो महनत कर्म करने में पीछे मतटना पढ़ने में पीछे मतटना विद्याद्यान करने में पीछे मतटना अच्छी एजूकेशन पाने में पीछे मतटना पहले मेहनत अपनी करो पूर्व में जो इंटर्व्य तो दिये हैं उसमें जितनी कमी रेगी अगली कमी को फूर्ण करने के लिए अच्छी मेहनत करो अच्छे सभी आप फिर बाबा पर समर्थित पर बाबा पर विश्वास कर दो और और उसा पूरा करकर जाना इंटर्वी देते समय अपना पील पावर मच्छी ना चाहिए कि मेर मेरा काल अधी पती महा काल है अब निकल कर माने है हम दुकान खोलते हैं कपड़े की दुकान खोल रहा है किराने की दुकान खोल रहा है भंगार की दुकान खोल रहा है किराना की दुकान खोल रहा है पान की दुकान खोल रहा है हम दुकान खोलते हैं पर दुकान खोलने से पहले तुमारे दो मन हो जाते हैं चलेगी की नी चलेगी खोल तो लूँगी चलेगी की नी चलेगी जिस दिन तुम दुकान खोलो एक महीने पहले दो महीने पहले तीन महीने पहले बाबा को दुर्वा चड़ा कर एक लोटा जल चड़ा कर नियम बना कर जाना पीन महीने कर लिया कि दुकान खौल रही हो मेहनत करूंगी दिल से करूंगी भले मेरे पाद जागा माल नहीं है जितना माल खरिद के लाओंगी उतना बेच कर बताऊंगी क्योंकि मेरे साथ काल अधिपती महाकाल है तो वो चले विश्वास धड़ी करो धरोसा पक्का करो जिस दिन तु तु बट्र मुआल विजय तो जिस दिन तुम आनदता में बच्चों का विल्पावरह कमजोर हो रहा है दोस्त खेदेते हैं सुस्क्राइब की बढ़ाई बहुत कठीण है इंजिनिरिंग की पढ़ाई बहुत कठी ने लिकीश्याएव रहाएयव सथक यह पिर्वाले और मालूब पढ़े विचार करा तो चलाएगा कैसे होगा कैसे चलेगी तो वो छेयर्पी कभी नहीं चलेगी तुमने सोच लिया कि अपने छेटर में नहीं है महनाद करूंगा चार चान लगाऊंगा कहीं पर भी पर जीत कर बताऊंगा तो वो भेक्ट्री भी भग दोड़ेगी निशित्ता है आपका विल्पावर कमजोर नहीं मना जाए आप कैसे कमजोर हो जाए शंकर भगवान का भग कभी कमजोर नहीं पड़ता शिव का भग कभी कमजोर नहीं पड़ता आप मिहनत ओन जिसके घर में 20 साल संतान नहीं हुई जिसके घर में 10 साल संतान नहीं हुई जिसके घर में 17 साल 18 साल 25 साल 30 साल संतान नहीं हुई काप्चरों ने कह दिया था उलाद नहीं होगी चाहते तो वील्पावर मजबूत हो जाता कमजोर हो गया विचार कर लिया संतान नहीं होगी सब दूर दिखा का तरलिया की टीवी पर कता सुनी शू पुराण में कहा होगा जब उसको भगवान ने सत्रह साल में संतांदी है तो मुझे तो चार साल साधी के हुए हैं पास साल हुए हैं मेरा बाबा मेरी जोली भरेगा बील पावर मजबूत हुआ और बाबा ने उलाद देजिए तुम व दोलना नहीं पड़ेगा शंकर तुमारे साथ में कदम से कदम मिला कर चिलेगा तुकांड डालो चाहे फेक्ती डालो चाहे वेपार करो चाहे पड़ाई करो दिल से करो भूब दमदारी से उत्रो उसके बाद में फिर श्यूजी पर एक तिल पत्र या एज जम के बोलो क्या जाई दुर्वा एक दुर्वा सबसे पहली दुर्वा जाए उसके पहली को कि गणैजी पो और सबसे पहली दुर्वा संकर जी को कि इसने समर्पित करी करी कौन का वीलपावर कमजोर हो गया था, कौन अपने आपको कमजोर समझने लगा था, कौन था, जिसके अपास सब कुछ था, और उसके बाद भी उसका मन उदास हो गया था, वो था कुबेर, धनपती कुबेर, जिसके अपास में सत्ता की कमी नहीं थी, बेबहु की कमी नहीं थ संपधा की कमी नहीं थी वो खुवेर जो एक जगा बेढ़ जा तो लोगों का खुवेर का भंडार भर दे खुवेर का खजाना कम हुआ भंडारा कम हुआ आंत में उसमी आंख से जहां सुब वहा तब कुवेर एक दुर्वा लेकर महादेव के पास पहुचा और महादेव ने एक दुरवा दे कर रिती सिद्दी के हाद जड़ेंजी के पास पहुचाया, कुवेड से कहा, तु अपनी मेहनत कर, तु ने दुरवा दी है, ये दुरवा तुझे वापिस कुवेर अधिपती बना कर छोड़ेगी, और छोड़ा, एक दुरवा में वो बन होता है, जो उसके बील पागर को मजबूत कर देती, संपदा को मजबूत कर देती, उसके सता को मजबूत कर देती, उसके देवहों को मजबूत कर देती.